Hello friends, good evening, नमस्कार, सत श्री अकाल जी दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे से होंगे और आप लोगों की जो ट्रेडिंग जर्नी है, इन्वेस्टमेंट जर्नी है, वो बड़े अच्छे तरीके से चल रही होगी। वेल्थ क्रिएशन की जर्नी, देखो हम सबका मोटिव यही है Stock Market में कि हम अपने लिए वेल्थ और अपनी नेक्स्ट जनरेशन के लिए वेल्थ बना बनाएं। तो आज मार्केट में जो हुआ ना, वो पार्ट ऑफ मार्केट है, इससे पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हमको पैनिक नहीं होना चाहिए इससे। देखो कितने टाइम से मार्केट भाग रही थी, इसके लिए देखो रेफरेंस में आपको चार्ट दिखाते हैं Nifty का। ये डेली है, डेली की बजाय हम वीकली और मंथली चार्ट देखें ना, देखो मार्केट ये मार्च 2023 की बात है, ये यहाँ से भागी थी, फिर थोड़ा सा गिरी, फिर अक्टूबर 2023 से 19,000 से 21,000, 2000 पॉइंट भाग गई सीधा वीकली कैंडल पे। तो देखो ये जो ये भागती है ना मार्केट, उसके बाद ये करेक्शन थोड़ा सा सिंपल। देखो आप, आप कभी देखो कभी गए हो घूमने के लिए पहाड़ों पे, तो पहाड़ों पे जब चढ़ते हैं तो एक जगह पे रुकते हैं, थोड़ा थक, थकने की वजह से रुकते हैं, थोड़ा सा धीरे चलते हैं, फिर चलने की कोशिश करते हैं, फिर थकते हैं और फिर थोड़ा लंबी दूरी तय करते हैं। तो यही मार्केट कर रही है दोस्तों। मार्केट अपना काम बड़े अच्छे तरीके से कर रही है। मार्केट रुक रही है, चलती है, थोड़ा सा थकती है, फिर भागती है, ऊपर भागती है, फिर थोड़ा सा नीचे आती है। हमेशा हायर लो ही बना रही है और हायर हाई ही बनाती है मार्केट। मंथली कैंडल चेक कीजिए। अब मंथली कैंडल में तो दोस्तों इसके लिए भी तैयार रहना चाहिए, ये आएगी ना तो इसके लिए भी तैयार रहना चाहिए। हो सकता है कि मार्केट, देखो मार्केट में करेक्शन आना भी बहुत ज़रूरी है। ये भी आएगा कभी, thirty one hundred, thirty one thousand seven hundred भी आएगा कभी, वेट करना पड़ेगा पेशेंस के साथ। कभी देखो ये करेक्शन आई थी, करेक्शन के बाद कितना तगड़ा भागी थी मार्केट, फिर करेक्शन आई थी, फिर देखो यहाँ से फिर कितना अच्छा भागी है मार्केट। तो मार्केट को जाना तो ऊपर ही है, थोड़ा सा गिरेगी। प्रॉफिट बुकिंग, देखो प्रॉफिट आप नहीं बुक करोगे तो कोई और बुक करेगा, तो इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ समय समय पर प्रॉफिट बुक करते रहना। ये Nifty का वीकली चार्ट है दोस्तों, और मार्केट थोड़ा सा गिरती है, उठती है, पैनिक नहीं होना चाहिए। देखो इस टाइम पे ना मैं आपके साथ कुछ stocks शेयर कर रहा हूँ, stocks के नाम आप चाहें तो एक एक करके नोट भी कर लेना। जैसे आईटी सेक्टर है, आईटी सेक्टर में आप इन्फोसिस है, एचसीएल है, टीसीएस भी आप नोट कर सकते हो। एक सेक्टर से तीन स्टॉक, दो स्टॉक, तीन स्टॉक, चार स्टॉक उठाइए अपनी पसंद के। मेरी पसंद के हैं इन्फोसिस, एचसीएल एंड विप्रो।
ये मेरी पसंद के stocks हैं, इनमें मैं इन तीन stocks में मैं रेगुलरली पैसा निवेश कर रहा हूँ। लॉन्ग टर्म व्यू अपना, ShortTerm व्यू नहीं है, कोई पैनिक वाली बात नहीं कि मार्केट गिर गई, मार्केट गिर गई तो अच्छी बात है ना सर। जो स्टॉक हमको महंगा लग रहा था अभी वो सस्ता हो जाएगा ना, क्वालिटी stocks. अब stocks है एस्ट्रल पॉली है, एस्ट्रल स्टॉक है, आप मार्केट हमने वो thirteen hundred twenty five, thirteen hundred fifty पे ऐड किया था, दो हज़ार रुपये तक चला गया है, पड़े हुए दस बारह स्टॉक पड़े हुए पोर्टफोलियो में। तो हमको क्या करना है अभी, यहाँ पे कुछ और स्टॉक ऐड कर लेंगे ना। हम तो वेट कर रहे थे इस गिरावट का, इस करेक्शन का, कोई करेक्शन आएगी यहाँ तक, मार्केट ट्वेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड भी देख सकती है, सपोर्ट तो यहीं पे है, ट्वेंटी हंड्रेड एट एट भी आ सकता है और ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड भी आ सकता है, तो इनके लिए भी वेट करेंगे। तो हमको क्या करना है, पेशेंस के साथ होल्ड करना है। अब लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो Swing trading में देखो प्रॉफिट आप बुक नहीं करोगे तो कोई और करके लेके जाएगा। पॉलीकैब है, पीडियालाइट है, प्रिंस पाइप है, H C L, H S C L है, एच एफ सी एल है, टाटा पावर है, अदानी पावर है। बैंकिंग सेक्टर में आपको I D F C, Axis bank या आई सी आई सी बैंक में एक ऐड करना चाहिए। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक है, तो इनको छोटे बैंक्स को ऐड करो ना सर, पैसा बनेगा। Jammu and Kashmir bank, J and K bank हमने थर्टी सेवन रुपीज़ पे शेयर किया था, अभी वो ट्वेंटी वन ट्वेंटी सेवन भी आया है, तो प्रॉफिट हम नहीं बुक करेंगे तो कोई और तो करेगा ना। तो पैनिक की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। Nifty का ये चार्ट है, आप देख सकते हो कि यहाँ पे सपोर्ट, कहाँ पे सपोर्ट मिल रही है इसको। एक तो ये सपोर्ट का लेवल है twenty thousand seven hundred, twenty thousand seven hundred seventy, फिर ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो सेम इसी तरीके से आप bank Nifty के भी तरफ भी चेक कर सकते हो। पैसा तो बना रहा है सर, कहाँ से भाग के कहाँ गई है, भागी है ऊपर जा रही थी, अभी थोड़ा सा रुकेगी ना, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा सा रुकेगी। लोगों ने प्रॉफिट बनाया है उसको बुक करेंगे ना, फ्रीज करेंगे ना अपने प्रॉफिट को, तो forty six thousand eight hundred भी आ सकती है, forty six thousand four hundred भी आ सकती है। और ये एक अच्छा सपोर्ट का लेवल है forty six thousand four hundred का। तो लेट्स सी यहाँ तक आए और अच्छे stocks में आप एडिशन करो ना अपने में। तो आज के वीडियो में मैं ये नहीं करा कि हम देखो हम डेली कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं, तो आज जो स्टॉक हम मैंने आपको बताए हैं वो Portfolio stocks है, पोजिशनल व्यू है, तो उनमें बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल रही है ना अपने को। कल की कैंडल की क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो कल की मार्केट ओपन होगी, हो सकता है कि पचास पॉइंट सौ पॉइंट गैप डाउन नीचे हो, पर क्लोजिंग कहाँ होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो कल पता लगेगा अपने को। सेम bank Nifty में है। तो आप ये स्टॉक है, एक, एक स्टॉक है सिक्योर क्लाउड टेक लिमिटेड। तो आज के दिन में आप इसकी कैंडल देखिए, ये डेली की कैंडल है। डेली की कैंडल में आज मार्केट गिरने के बाद भी इसके अंदर वॉल्यूम बहुत ज़बरदस्त था।
ये इसका वीकली कैंडल है। वीकली कैंडल में भी आप देखोगे ना वॉल्यूम बड़ा अच्छा है इसका। अभी वीक कंप्लीट नहीं हुआ, दो दिन बचे हुए हैं वीक के, वॉल्यूम बहुत अच्छा है इसके अंदर। फोर्टी सिक्स रुपीज़ पे अभी ट्रेड कर रहा है। आप चाहो तो अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो, वरना वॉच लिस्ट में डाल के रख सकते हो। फोर्टी नाइन पॉइंट एट जीरो या फिफ्टी के ऊपर एक अच्छा Breakout इसमें मिलने वाला है, तो ये स्टॉक अपने को सिक्सटी टू सेवेंटी रुपीज़ तक लेके जा सकता है। फर्दर मोर हम इसमें एट्टी सिक्स, एट्टी फाइव से हंड्रेड रुपीज़ तक इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। हालांकि स्पेस बहुत ओपन है इसके अंदर, जो चीज़ हम बात करते हैं, रोज़ बात करते हैं जिस चीज़ के बारे में, स्पेस बहुत ओपन है, टू हंड्रेड थर्टी। तो अभी क्या सिचुएशन, अभी देखो ये स्टेज है, इससे बाहर निकलेगा तब हम उसकी तरफ जाएंगे। पहले तो ये यहाँ से यहाँ तक पहुँचेगा ना, तो कुछ क्वांटिटी ऐड करते हैं यहाँ पे, इससे बाहर ऊपर जाएगा तो अच्छा है, हम यहाँ पे फिर ऐड कर लेंगे, कोई बात नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक एक स्टॉक है विजय डायग्नोस्टिक्स। तो आज के दिन फार्मा सेक्टर ने अच्छा पैसा बनाया है, बनाया है पैसा लोगों का। और विजय डायग्नोस्टिक में भी देखो ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न का Breakout बिल्कुल वर्ज पे है, तो इसको इसको हम नोट कर सकते हैं विजय डायग्नोस्टिक्स। और ये हमको इस Breakout के मिलने के बाद अपने को करीबन थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव ये मिल सकता है। तो थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक ये भी हो सकता है आने वाले टाइम में। कुछ क्वांटिटी ऐड करना चाहो तो ऐड कर सकते हो दोस्तों। Stop loss, yes, without stop loss हम ट्रेड करना नहीं चाहेंगे। सिक्स हंड्रेड टेन का स्टॉप लॉस हमको रखना है इसके अंदर। मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग पहली बार नहीं आई है, पहले भी आई हैं, आगे भी आती रहेंगी। आप देख सकते हो ये Nifty का चार्ट है। Nifty ने देखो यहाँ पे गया, फिर प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर ऊपर गई, प्रॉफिट बुकिंग आई। तो ये पार्ट है, मूवमेंट का पार्ट है। ऊपर जाने के लिए दो कदम पीछे आना ज़रूरी है। तो यही हो रहा है दोस्तों। तो मैं फिर से यही कहूँगा दोस्तों, आज की आ, वीडियो बनाने का यही मोटिव था कि आपको एक दो स्टॉक्स, विजय डायग्नोस्टिक्स है, सिक्योर क्लाउड है, ये बता दूं, और Nifty Bank Nifty क्या कर रही है ये बता दूं, और जो अपने Portfolio stocks हैं, एस्ट्रल है, पॉलीकैब है, पिडिलाइट है, प्रिंस पाइप है, H S C L, H S C L हम fifty two fifty three rupees से इन्वेस्टेड है, अभी देख लो टू हंड्रेड फिफ्टी तक भी गया था, थ्री हंड्रेड तक भी गया था। तो ऐसी चीज़ों को होल्ड करो ना।
एच एफ सी एल है, टाटा पावर है, अदानी पावर है, I D F C bank है, Axis bank, I C I C bank है, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक है, Infosys, H F C L, T C S और विप्रो, ये स्ट-, चार स्टॉक है I T sector के, तो इनमें कुछ में पोजीशन बना के रख सकते हैं हम। सुमिटोमो केमिकल है, ये केमिकल सेक्टर का अच्छा स्टॉक है, तो इसमें कुछ पोजीशन बना सकते हो दोस्तों। तो आज के वीडियो का यही मोटिव था कि मैं आपको बता पाऊँ, कोशिश करूँ बताने की कि पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। पैनिक वो लोग होते हैं जो ट्रेडिंग करते हैं ना, जो Intraday में कुछ Nifty की कॉल बाय की थी और पुट साइड भाग गई, वो लोगों के लिए पैनिक का माहौल है कि कर क्या रहे थे, हो क्या गया। ये चीज़ तो हमको थोड़ा सा तो पता होना। देखो मैंने कल जो प्रीमियम ग्रुप के दोस्त हैं उनको कल ही मैसेज कर दिया था, जो लोग यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं प्रीमियम ग्रुप के, वो प्लीज़ कमेंट करके बताएँ कि क्या मैंने इस करेक्शन के लिए कल बता दिया था क्या उनको कि मार्केट में ना करेक्शन आ सकता अभी। मैंने कल ही मैसेज कर दिया था उन सबको कि एक करेक्शन आएगा ऐसा, तो टाइम पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के वीडियो में यही था। You never lose when you when the market panics. Market panic होती है तब हम लूज नहीं करते, हम तब लूज करते हैं जब हम खुद पैनिक करते हैं। तो यही मैसेज है मेरा आज के लिए। और देखो मार्केट ने पैसा बनाया, देखो हमारे जो प्रीमियम ग्रुप के मेंबर, ये एक हमारा ऑप्शंस का ग्रुप है, वहाँ पे आज ज़बरदस्त पैसा बना है। ये Nifty की पी एट टाइम्स हो गई, Bank Nifty की पी इलेवन टाइम्स हो गई। तो ये कभी-कभी आता है ऐसा टाइम। लास्ट में फिन Nifty की पी भी दी थी, वो 68 पे दी थी, वो 80, 80 प्लस भी 90 प्लस 90 चली गई थी लास्ट में। stocks हमने शेयर किए थे इक्कीस छः सौ की पी शेयर किया था फ्री ग्रुप में 130 से, तो ये भी 500 के पार चली गई थी इक्कीस छः सौ की पी भी। तो पैसा तो बन रहा है दोस्तों, मेन मोटिव क्या है, पैसा बनाना ही है। और आईपीओ को अप्लाई कर सकते हो, आज़ाद इंजीनियरिंग का आईपीओ आया हुआ है, ये तो आप, आपको अप्लाई करना चाहिए। इसमें आज का तो 83% था, कल देखेंगे कि क्या ग्रे मार्केट प्राइस में क्या मूवमेंट आती है, 83 से या 70 आता है या 60 जाता है, तो इसकी अपडेट भी मैं कल आपके साथ शेयर करूंगा। तो आज के वीडियो में इतना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जो stocks, जो बातें हमने डिस्कस की हैं वो आपको अच्छी लगी होंगी, और आप वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट करें, कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताना कि आज आपके पोर्टफोलियो में क्या हुआ, कितना पोर्टफोलियो अप या डाउन गया है, ताकि हमको पत-, एक, एक फेयर आइडिया मिले कि हम किस दिशा में जा रहे हैं। और आपकी तरफ से कोई भी सजेशन है हमारे लिए तो मोस्ट वेलकम है दोस्तों, प्लीज़ आपके सजेस्ट का, सजेशन का मैं वेट करूंगा। Thank you friends, have wonderful time with your family and friends. जय हिंद दोस्तों, जय भारत, हम फिर मिलेंगे।